कि जी बिसमिल्लारमान रहीम सो ओप आयम आडिवल तो यू तो हमारा आज फिर्स्ट क्लास है तो हम आज यह डिसकस करेंगे के बैसिक्स अफ इंग्लिश ऐसे पूंट सी हैं और उसमें रेलिवेंस यूनिटी विरेंस इन अर्गनाइजेशन वैसे हमने जिन लोगों ने कल ड देखें और यह सिर्फ एसे के लेवल पे रिलिवेंस यूनिटी कोईरंस आर्गनाइजेशन सिर्फ ना देखी जाएं बट पिराग्राफ और सेंटेंस लेवल पे यह बात आप याद रख लें कि अगर आपका राइप वर्ड इट राइप पलेस है और आपका सेंटेंस इस वक्त आपका जो फोकस है वो किस पर होना चाहिए प्रॉपर सेलेक्शन ऑफ दो वर्ड एंड राइटिंग एफेक्टिव सेंटेंस ठीक है तो इसी लिए जो आज का क्लास है उसमें आधे पॉर्शन में मैंने यह यूनिटी कोईरंस बैसिक्स आफ इंग्लिश पैसे प ली तो उस पे रखाएं तो आज हम इस टापिक को कवर करेंगे इन्शाला यह जो है प्लान डेली आपको में शो करूंगा ताकि हम इसी ट्रेक को फालो करें और अगर इसमें कोई चीज़ समय एड़ आन करने की बिसरूरत पड़ी तो हम उसमें करेंगे तो सबसे पहले किसी भी इंगलिश ऐसे में यह तीन चीज़ है इंट्रोड़क्शन बाडी एंड कंक्लिशन कामन है बट यहां पे जो सी एसस का हमारा इंगलिश का ऐसे है तो उसमें अगर आप देखें तो यह आउटलाइन बे मंगी जाती है तो हमें क्या करना है कि अपने ऐसे में आउटलाइन है उसके हम डिफाइन भी करेंगे इंशाला ठीक तो सबसे पहले हम अगर सी एसस का स्लेबस देखें और उसमें इस्पेशली इंगलिश ऐसे का स्लेबस आई होब कि किसी ने शायद नहीं देखा हो कि आप लाजम क्या करें कि वह उसका स्लेबस तोरी दो दो त ट्रेक करते रहे ठीक है अगर हम यह पेपर का जो उपर वाला पेज है उसको अगर हम देखें तो यहां पर यह कहरा है कि मेक आउटलाइन राइट अकॉंप्रेहेंसिव एसे ट्वाइव फाइव एंड्रेट पिल थ्री ताउजन वर्ट्स यह खहरा है ठीक है तो अगर इन गिवन टापिक्स अलमूस्ट तैन टापिक्स होते हैं ठीक है उपर नीचे बें हो सकते हैं तो उसमें कोई मसला नहीं और यह कहता है कि मेक श्यर यू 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 यूस डिफरेंट फॉर्म्स अफ डिस्कॉर्स इस्दिपरंड फॉर्म्स आफ राइटिंग पॉंड से हम प्रेड़ेट विल बी गिवन फार और अर्गनाइजेशन रिलीवेंस एंड क्लिर ठीक रिलीवेंस के इलावा यह आर्गनाइजेशन यह क्लिरेटी प्राच जो इफ्यक्टिव सेंटेंस इसका जो पार्ट है उसमें हम देखेंगे तो क्लिर पीपे हम तोड़ी रोशनी डालेंगे और इसकी कितनी आपको अंदाजा हो जाएगा इसके बड़ आप जिसके भी इससे पढ़ेंगे या अपने लिखे हुए इससे पढ़ेंगे तो आपको गुगल तिया नसरा आती जाए ठीक है तो यह जो है यह कुस्टिन के उपर कुस्टिन प् देता हूं आउट्लाइन में तो इसमें कोई मस्टंशा नहीं है अगर आप लेखते ही तो वुलन फुट अगर आप नहीं लिखते हैं तो उसमें वे कुई इस्यू नहीं है ठीक है बड़ एसे में इंट्रोड़क्शन में थीसिस लासम होंगी आपका सटान्ट इसे का जो थीसिस है वो आपका इस डांस है फार एक्जम्पल अगर यह एसे है विल कोवें नाइंटीन पैंडेमिक ब्रिंग एन एंड टो ग्लोबलाइजेशन तो मैंने क्या लिखा है कि अल्दों कोवें नाइंटीन ब्रिंग सम्चेलेंजिस फॉर ग्लोबलाइजेशन सच इस डिस्र से हैं तो यह सब्सक्राइब क्लास उसके बार मैंने क्या गया है कि इनदेप्नेंट किलास दिया तो कहने का मक्सद यह कि यह सवादिनेट के लाज़ है तो यह वीक स्टांस कर शो करता है ठीक है यह अदर पार्ट आफ आफ रॉक्ट के किलास है वो मेरे स्टांस को शोड़ा यह मैंने पूरा थीसिज में अपना मौकिफ लिया हुआ है ठीक है यह इसका सबाडिनेट किलास का यहां जो में किलास है इस पे हम जब आउटलाइन करेंगे उस पे जब हमारा किलास होगा तो इसमें यह चीज़ आएंगी अब यह है कि इंट्रोड्रक्ट्री रिमार्क देना चाहिए आउटलाइन में या नहीं में कुछ में नहीं दिये हुए है तो इसमें मिलकल कोई परेशान होने की बात नहीं है ठीक है आप देख आपको फील होता है कि आपके जैन में यह आप अच्छा बना लेते हैं इंट्रॉड्रक्र डिशाइसर फ्रस नहीं है यह कि दो लेकिंगी मौनक्स बाकर वचार ने मैं यह यह डिलिवंण्स यूनीटी कोहिरंस आर्ग नाइसेशन तो उसके साथ साथ कंकलीडिंग रिमार्क काव्ट वही सींट जो इन्ट्रॉड्रक्री रिमार्क की हमने बात की थीम् प्रिक्शान होने की बात नहीं है तो जो भी हम ऐसे पढ़ेंगे तो इसमें कुछ नाट डिसाइसफ फेक्टर सुनगे ठीक है ठीक है कुछ यह होगा कि बैस्ट होगा उनको यूस करना कुछ होगा कि अगर ना भी यूज हो तो मुटसान नहीं होगा यूज होना उसका बेस्ट परपस है जैसे हमने ट्राजिशनल पिराग्राफ की बात की थी तो इंशालला जब इंट्रोडक्शन ये चीज़े करेंगे तो कुछ चीज़ें आई चाहिए ठील के तो आउटलाइन में लिखते हैं तो पूरी आउट्राइट सेंटेंस में लिखें और आप देख रही हैं कि यह जो है मैंने यहां पर दिस्क्रिप्शन भी दी हुई है तो कुछ लोग क्या करते हैं कैसे पॉइंट वार लिखके यह देते हैं अब इतना रिपीट होता है कैसे पॉइंट वर तो यह जो रिलीवन्स है तो मैं आपको बात बताओं यह तो अगर नहीं होगा कोई भी पॉप्शन तो मांक्स आप कैसे मल सकती है तो मांक्स का और रिलीवन्स का क्या है डायक्ट प्रपोर्शनल है ठीक है अगर हम आईडिली क्या करते हैं कि हमें जो वह चीज पूछी ज हो सके वह उतना ज्यादा रिलीवन्ट होना चाहिए ठीक है तो तो यह आप मुझे यह बताएं कि कनेक्टिव्टी का इश्वी सक्वारा है या मेरी यहां आपके एन पे तो अगर मेरी एन पे हैं तो फरी यह बताएं वरना आपके साथ कोई शुने मेरे कारिंग इसकी शेयर क परसन क्या होनी चाहिए इस अब आइडियली मार्स बीस तो तो नहीं आसकती मिल्बत आप जितनी आपकी एच्छी होगी इतनी आपकी अच्छी मार्स तो आपका ज्यादा रिलीवन्ट होगा तो आपकी मां यह देख रहे हैं तो यह डिफेंड करता है डिलिवंट थीए और दूसरा है कि यूनिटी सिंगल आइडिया ठीक है तो मुझे यह बताएं कि सब को क्या आप मेसेज में बताएं कि का इश्यू आ रहा है ठीक है चलो कोई मस्कर नहीं है जिनको आरा है तो बिलकुल बिनाओ में इस साथ ये कर दो ठीक है तो बिलकुल भी प्रेशान नहाओ तो यह यूनिटी एंड शिंगल आए गया यह जो पेराग्राफ लेवल है ना हम इसमें यह टॉप्ट लेविल एंट आ यह सेंटेंस लेविल है तो सेंटें में करेंगे यहां पर सिर्फ पराग्राफ लेविल वाली करती तो क्या करना है कि जो पराग्राफ है नँ उस में एक आइडिया आना चाहिए ऐसा नहीं है कि आप एक पिराग्राफ में क्या करएं more than one ideas आप्षец करें तो तो सिरुफ यबात मैं कहां कि एडुकेशन रेजिस्ट है टो सिरुफ इंटेलेक्च्ट आइडिया सोगे ये सेंटेंस की एफ्यक्टिवनेस भे खराब कर रहे हैं और दूसरा यह पेराग्राफ की यूनिटी को भी वाइवलेट कर रहे हैं तो टापिक सेंटेंस जब हम वैसे आज तो हमारा डेसिक पे हैं तो टापिक सेंटेंस में हम और रोशन ही डालेंगे तो टापिक सेंटेंस एक आइडिया को डिसकस करेगा तो अल्टीमेटली बाडी सपोर्टिव आर्गिमेंस पे एक ही आइडिय तो यूनिटी का आइडिया पेराग्राफ लेवल पे यह है कि अगर एक पेराग्राफ एक आइडिया अगर आपको मैं कहूं कि पांच पेराग्राफ से तो आप कहेंगे पांच आइडिया से छे बाड़ी की छे हैं तो ची ठीक है अगर आप पेराग्राफ का कोई ऐसे है पू क्यों कि एक दागड में इसे दोसरा प्ोएंट निकलती इसी तरह ये देख रही है यह तस्वीर ही बता रही है कि एक चीज एक में connect इन्ट इन फिट हुए है इसे लेवल पे आपके जो पेरा paragraph हों एक दूसरे के साथ फिलो करें दूसरा paragraph पहले से निकले तीसरा दूसरे से चोटा तीसरे से एक फिलो बनता जाए sentence दूसरे sentence से निकले एसे मतलब पूरी connectivity हो यह तब ही connectivity हो सकती है जब clearance होगी coherence तब ही develop हो सकती है ठीक है तो coherence अगर नहीं होगी ideas की degradation होगी from one point to another point यह क्या करेगा बिल्कुल इसे पढ़ने में मसा नहीं देगा आपने paragraph में topic sentence में एक idea discuss किया और paragraph के बीच में जाके आपने idea shift कर लिया तो यह क्या होगा यहां पर यूनिटी वालेट होगी और coherence बिल्कुल खत्म हो जाएगी तो coherence क्या चीज़े यह चीज़ें वेसे पर आगे आएंगी यह चीज़ें आखर तक चलेगी ठीक है separate बिल्कुल यूनिटी paragraph वाली coherence and organization separate पर discussion organization का यह के कौन दो मना है कौन सी चीज़ पहले आनी चाहिए यहां पर देखें वन टू थिरी फोर फाइफ यह six यह कराएं नहीं यह इसको उपर लेकिया organization यह कहते है यह जो पहले वाला इसको second ले जाएं ठीक है यह जो तीसरा है वह वहाँ पही रहे यह जो चोत्ता है उसको यहां लेकिया है ठीक है इसी तरीके से वह कराएं कि जो paragraph most important यह उसको पहले रखें जो लीस्ट इमपार्टंट है उसको पीछे रखें और most important लीस्ट उसमें एक तो मेन वेरियबल होंगे दूसरे सब दरीबल होंगे एक मेन आसपेक्ट होंगे दूसरे सब आसपेक्ट होंगे तो यह बताए कि कि मेन आसपेक्ट में कितने सब इसपेक्ट होने चाहिए किसी में छे लाइक हैं तो उसमें छे होने चाहिए किसी में कम होने चाह तो मेरी राइटिंग का परपस क्या है जब आप लिखते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि जो मैं राइटिंग कर रहा हूं जो मैं पेपर कर रहा हूं जो मैं इससे बना रहा हो, classroom में बैठके, यहां जाके, रूम पे अपने रूम पे बैठके, यह यह जो है, पेपर में बैठके, तो आपको पता होना चाहिए कि आपके लिखने का purpose क्या है? एसे नहीं है कि आप विदाओ कांशस्ली थिंकिंग कि आप एसे लिखना तो शुरू करते हैं बिल्कुल बेंगे आपको पता होना चाहिए कि एसे की डिमांड क्या है एसे आप किन कौन सी आडेंस के लिए लिख रही है आपका किसी जनरल में तो पबलिश नहीं होना ठीक है नहीं है साइंस का कोई मुकाबला है कि आपने वह अगर साइंस पे इसे लिख रहे हैं तो जार्गन्स वो लिखेंगे तो आपकी इंग्लिश लेंग्योज की टेस्ट है अगर आप बंबास्टिक वर्ड्स जार्गन्स में चले जाएंगे तो वो चेक करने वाला बोर हो जा चैसलर होगा कोई अकेडिमी कोगा ना अकेड़मींशन होगा ना बना मता तो हमें उसके लिए लिखना है तो हमें उसको जहन कि उसकी डिमांड क्या हो सकती है वो यह चाहएगा कि फिलालेस इंगलिश हो रिलीवन्स हो यूनिटी हो और सो आर्मनाइजेशन हो जो पॉइंट आपने दी है उसको सपोर्ट किया तो यह चीजें इसमें आ जाती है तो आप इस चीज को देखिए यह जो चीज है ठीक है यह आप पढ़ें यह आपको मैं 30 seconds देता हूं आप खुद परीट करें मैं आपके लिए परीट करता हूं ठीक है तो आप कुस्ट्यूंस जेतने भी हों आप उट करते जाएं मैं आखर में या से चैट पाक से आपको ऑन्सेर कर दूगा या आपके मेरा मैक को आप ओपन कर देंगा ठीक है घलो मैरियन आइव मेर्याइन आइव मेंस्ट टू टू ग्लासेश सू आइम यां जितन अग्स अस ग एक प्रोफेसर को कि यह एक प्रोफेसर को काल करने का अंदास बेलेकुल नहीं है और तो हमेशा पिटलाईज आता है नहीं है फार्मल राइटिंग अपने प्रोफेसर को लिखने ता आप यह बताएं और यहां पे कोई फुल स्टाफ कोई कैपिटलाईज नहीं यहां पे जरूरत नहीं है वहाँ पे दी हुई है तो बिल्कुल वे कोई पॉर्मल राइटिंग के रूल सी नहीं फालो किये तो मतलब इस इस्टूडन को इस केंडिडेट को पता ही नहीं कि मे यह जो चांसिस ने हो और ज्यादा खतम होगे तो अगर आप इसकी जगह हों तो आप मुझे बताएं किया आप को यह एक्सेप्टबल होगी एज़ प्रोफेसर कि आपका स्टूडन इस तरीके से आपको काल करे हो इस तरीके की लिंग्योज लिके इनफॉर्मर या जो यह मैसेजस IAT होती है उसी तरह हमारे केमेर अग्रोफेसनिक के आपकी सब्सक्राइब कीधा है ने तो दूसरा के वार्ड टू बफोर्र इनफ्टे के लिए especially CSS के लिए आपको बात बता रहा हूं कि आपने जो भी टापिक करना है वो एज़े टापिक प्रिपेर ना करें एज़ेंड एरिया प्रिफियर करें एजूकेशन है तो एजूकेशन का जो टापिक है वो उठा के प्रिपेर ना सिर्फ करें उस पे एजूकेशन पर अच्छे बुक से रीड करें फार एक्सेंपल फालें लीस से विल्डूरेंट को बेटर रूसल को रीट करें शाह सिदी की का बुक यह मैं आपके साथ शेयर करूंगा रीडिंग्स और भी ज्यादा रीडिंग्स है तो आपने ऐसे एरिया एलसें रेमिडिस ऑफ एडूकेशन सिस्ट साथ कोरिया का प्रामरी एडूकेशन सिस्टम देखें स्विजर लेंड का देखें तो डिवल्प कंट्रीज के भी देखें तो एजेंट एरिया प्रिपेर करें अच्छे बुक से और रिसर्च पेपर्स को जो फारें पॉब्लिकेशन से इस्पेशली उनको इस्टड़ी कर करें एसे फिर किसी से चेक करवाएं जो मिलें उनको फालो करके करेंट करें तो एक आपके लिए लासे तो एक एक्टिवटी में आपके साथ शेयर करता हूं हम आपको एक हुगा ठीक है तो यह जैनल है कि आप अब हमारी चल रही है कि टापिक है फंडिंग फॉर रिलीजि में इस ट्राइब के नहीं आते हैं यह मैंने आप उसके साथ से लिए शेयर किया कि आपको समझ सकते हैं तो फंडिंग फार रिलीजिन बेस्ट स्कूल सिनियोर सिटी के सबसे पहले आपके जहन में रियस्पांस आएगा वो कौन सा रिस्पांस और वो रिस्पांस क्यों आत है है गो पांसिबल व्यूपांस आ सकते हैं कि यह एड़ान करेंगे की फार्मल एदुकेशन सिस्टम को दूसरा यह सकता है नहीं या यह वो जो माटरन एजुकेशन है उन पार नहीं करेंगे जो लेबर फोर्स से वह नहीं है यह दो कुई पॉइपोंट्स है मैं कोई एक अपना जो ए उस पर जो मैंने कंसीडर किया है उस पर सब्सक्राइब करूँ अगर दूसरे का कोई वीवट देता हूं तो वह दे सकता हूं बढ़ जो अपना वीवट होगा उस पर टाइम भी ज्यादा लगा रहा है उस पर इस पेस पर ज्यादा फिल करनी है ठीक है अगर दूसरे का मैंने कोई स्टांस दिया कि यार यह जो है मौडरन एजुकेशन नहीं करेंगे तो तीन पराग्राफ दिये तो अपने भी छे पराग्राफ दूगा कि यह नहीं यह लिटरिस रेट पर लाने में हेल्प कर सकते हैं फाइदों पे में छे प पॉइंट नें एक्जमिनर कें आलसो वी इंडिसाइजव आवाओ गिविन यू भास ठीक है तो यह भी है कि मैं आपके साथ शेयर करा हूं कि यह टोनी अपने इंस्ट्रक्टर को मेसेज करा है आप देखें कि इसकी लेंग्विज क्या है हम आते हैं टोन आफ टॉपिक क्य होने चाहिए यह कर रहा है पीट वाट्स अप जैसे हम दोस्तों को करते हैं इसमें भी देखें कि इन्हों ने इसने केपिटलाइज बिल्कुल भी नहीं किया ठीक है सिंपल ऐसे ही आइनों आप देखें किस तरह लिखें यह हैं यह यह विंट इस तरह नहीं लिखा जाता काम आती है और फार्मल राइटिंग पर गिल्कुल यह कंट्रेक्शन भी नहीं करें जाएं यह विद आइवड आइड आई डिलिक आइड यहां पर यहां पर यह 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 किःने का मकसद यह किस तरीके से वार्म ले राइटिंग लग रही है अगर हम इस तरीके की गलतियां करेंगे और आप बताएं कि आप फार्मल राइटिंग को पास करेंगा तो यह आरग समझ लें कि गलतियां हम हमЭто यकीन है कि आप साम नहीं देखेंगे इन मेशिज पो कोई ना कोई गलती आपके पेपर में होगी तो इसी तरीके से आपको अपना टोन अफ्टापिक के या आपको दोस्त को बेज़ें समझ में आती तो आब टॉनी को अपने का बिल्कुल भी पता नहीं और आप मुझे बता है कि सका इंस्ट्रक्टर का रियक्शनि क्या होगा ठीक है तो जाहर सी बात है तो यह जो आड इसने कांद्रेक्शन या के PTA toen का परपस पुरा बिलकुल नहीं पुराओ का उसका बॉल ही अचीव नहीं होगा तो टोणी का जो टीचर रहे पीट हमrhब करता है कि यह अच्छे तरीके से इसने मुझे इमेल कि तो यह जो टोन है यह मैसेज को डिसक्राइब करता है ठीक है तो हमेशा आपका जो मेसेज है वो आपके टोन से डेटरमेंट होता है इसलिए फार्मल राइटिंग में आपने बिल्कुल यह जो हमारी प्रेटिश लेंगवेज उसको ही क्या करना है के लिए होंग है कि हाओ वुड यू राइट ओनीज मेसेज यह कल मुझे मेसेज आप सब ने वार डाकुमेंट पे लिखके ठीक है यह कापी पेस्ट करके मैं आपके साथ स्लाइट करूं बलके यह आप लिखके ठीक है मुझे सेट करके बेची ठीक है तो सरफ वही पैसे जो वुड मैक और हो दीज रिलेट टो पीट सीट सेंट इंटरिस्ट वह चेंजिस जो आपने किया है वह अजारी बाते आप जब सभी फ़ाम देंगे मुझे तो वह खुद वह खुद एक्सपिलेंट हो जाएंगी और इसको हम के लास के फरस्ट में डिसकस पे करेंगे ठीक है हुआ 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 है